गुद मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई में देन गोयर, वेल्कम टू क्लास सेकिन ओफ एविएस, आज हम एविएस का सेकिन चेप्टर स्टार्ट करेंगे, दर्स चेप्टर नेम इस काइंड्स ओफ हाउसेज, हाउसेज के घर के परकार, घर कितने परकार के होते हैं, कौन क से एक पिक्चर स्लेक्ट के जिये, रूम, एंड राइट डाउन, औल दा, तेंग्स, डैट यू कैन सी इन इत, एक रूम को स्लेक्ट करना है, राइट डाउन, नीचे, इनमें क्या क्या चीज़ी हैं, वो यहां राइट करने हा, यह रूम अपनोंने स्लेक्ट कर लिया है, that's book salmira, that's lamp, that's sofa, okay, let's read, we will live in a house with our family members, हम सब अपने घर में अपने परिवार के सदिस्तियों के साथ रहते हैं, a house has a roof, house में क्या होती है, एक चत होती है, and walls that shelter us from heat, shelter means शरन, सहारा या शरन, जो की दिवारे होती है, एक घर में चत होती है, दिवारे होती है, जो की हमें heat, गर्मी से shelter, यानि की सहारा देती है, शरन देती है, cold, ठन से, rain से, rain, बारिश, and wind, हवा से, हमें सहारा देती है, it also keeps us safe from animals, और हमें यह किस से सुरक्षित रखती है, animals, जानवरों से, and people who can harm us, like, और लोग किस से खतरा मैसूस करते हैं, like thieves, जैसे की चोरों से, उससे भी हमें यह घर अपने को बचाता है, सुरक्षित रखता है, a house has doors, house में क्या है, doors दरवाजे है, and windows खिड किया है, that let in fresh air and sunlight, किस लिए, ताकि अपने को fresh air, ताजा हवा सके, and sunlight, सुरे की रोशनी आते रहे, let's read about the different kind of houses, अब अपने read करेंगे, houses के बारे में, घर के कितने प्रकार है, houses long ago, पुराने बहुत लंबे टाइम के, घर कोन-कोन से होते है, लोग एगो, लंबे टाइम, आफ्टर लोग एगो, people live in a cave, caves, लोग कहां रहते थे, caves, गुफा में रहते थे, slowly, धीर धीरे, they learn to make, they learn to make, hurts, उन्होंने क्या बनाना स्टार कर दिया, hurts, hurts मैंने जोओं पडिया, with leaves and branches of trees, trees, trees के जो branches हैं, तने हैं, जाड हैं, उनकी पतियों से, and later with mud and straw, और बाद में, मिट्टी से और तिनकों से बनाना स्टार कर दिया, उन्होंने घर, these houses were not strong as heavy rains, heavy rains and strong winds could damage them, but वे घर जो होते थे, मजबूत नहीं होते थे, वे बारी वर्षा या तेज हवा से damage हो जाते थे, यानि की तूट जाते थे, many years ago, कुछ समय बाद, kings built castle, राजा जो होते थे, उन्होंने अपनी क्या बनाई, दुर्ग बनाए, खिले बनाए, castle कैसी होते है, दुर्ग के लिए, राजा के लिए, राजा ने क्या बनाया, निर्मान किसका किया, castle, and places to leave in, और उनमें रहने लगे, they were strong as they, वे बोद मजबूत होते थे, they were made of stones and wood, वे किसके बने होते थे, stones पत्थर से और wood लकणी से बने होते थे, you must have heard about castle in stories, तुम हमेशा castle को story में सुनते हो, castle in ki, गुफा, sorry, दुर्ग को अपनी अपनी कहानियों में सुनते हो, जैसे कि महाराजा ने इस दुर्ग पे आकर्मन कर दिया, इस किले पे आकर्म कर दिया, so thank you, आज इतना ही पढ़ेंगे, thank you students,